नमस्कार साथियों, स्वागत आप सभी का एक बार फिर से। तो साथियों, आज की इस क्लास में हम 25 ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि 2024 में आपको हर एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन देखने को मिलेगा, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन 2024 के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो साथियों, क्लास को कोई भी स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और एक बार सभी साथी वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक और क्लास को शेयर जरूर कर देना। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो साथियों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की क्लास। तो देखिए, आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है? बताइए कि भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है। तो साथियों, ऑप्शन इसके अंदर जय हो, सत्यमेव जयते, जय भारत, जय हिंदुस्तान। तो साथियों, यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सत्यमेव जयते। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तो याद रखिए, भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते। अगर आप किसी भी क्वेश्चन का पहले से जानते हो तो उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर देना। इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपकी तैयारी है वो कैसे चल रही है। और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जरूर बताना कि 25 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। तो अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आगरा के लाल किले का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? बताइए कि आगरा के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? तो साथियों, ऑप्शन इसके अंदर अकबर, बाबर, शाहजहां, हुमायूं। तो साथियों, आगरा के लाल किले का निर्माण करवाया था अकबर ने। ऑप्शन ए यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए, आगरे के लाल किले का निर्माण अकबर ने करवाया था। अभी देखिए अगला क्वेश्चन, कार बैटरी में कौन सी एसिड का प्रयोग किया जाता है? बताइए कि कार की बैटरी में कौन सा एसिड इस्तेमाल में लाया जाता है, कौन से एसिड का प्रयोग किया जाता है कार की बैटरी में? तो साथियों, कार की बैटरी में सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए, कार की बैटरी में कौन से एसिड का इस्तेमाल किया जाता है? सल्फ्यूरिक एसिड का। अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। प्लूटो ग्रह को किस श्रेणी में रखा गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए कि प्लूटो ग्रह को कौन सी श्रेणी में रखा गया है? तो साथियों, ऑप्शन इसके अंदर बौना ग्रह, क्षुद्र ग्रह, वलयुक्त ग्रह, इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, प्लूटो ग्रह को रखा गया बौना ग्रह श्रेणी में। ऑप्शन ए यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, महाबोधि मंदिर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन इसमें रांची, बोध गया, पटना, हजारीबाग। तो साथियों, महाबोधि मंदिर स्थित है बोध गया में। ऑप्शन बी यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए, महाबोधि मंदिर कहाँ पर स्थित है? बोध गया में। अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। पेसमेकर किससे संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए कि पेसमेकर का संबंध किससे है? ऑप्शन देखिए, यकृत, किडनी, हृदय, रक्त। तो साथियों, पेसमेकर का संबंध है हृदय से। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए, पेसमेकर का संबंध किससे है? हृदय से। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन देखिए, अफगानिस्तान, भूटान, म्यांमार, नेपाल। तो साथियों, पशुपतिनाथ मंदिर है जो ये है नेपाल में स्थित। ऑप्शन डी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए, पशुपतिनाथ मंदिर नेपाल में स्थित है। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत में कौन से वर्ष ब्रिटिश अधिनियम समाप्त हुआ? ऑप्शन देखिए, 1945, 1947, 1948, उन्नीस सौ उनचास। इसमें क्वेश्चन को थोड़ा घुमा फिरा कर आपसे पूछ लिया गया है कि ब्रिटिश अधिनियम जो कब समाप्त हुआ, यानी कि भारत को आज़ादी कब मिली। तो साथियों उन्नीस सौ सैंतालीस में। ऑप्शन बी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? बताइए कि हुमायूं का मकबरा भारत में कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन देखिए, कोलकाता, मुंबई, दिल्ली, लखनऊ। तो साथियों हुमायूं का मकबरा है दिल्ली के अंदर स्थित। ऑप्शन सी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हुमायूं का मकबरा जो इसका निर्माण किसने करवाया था? जो इनकी बेगम थी उन्होंने इस मकबरे का निर्माण दिल्ली में करवाया था। अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आर्थिक आपातकाल किसके द्वारा लागू किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल। तो साथियों भारत के अंदर आर्थिक आपातकाल है वो किसके द्वारा लागू किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा लागू किया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए, आर्थिक आपातकाल है वो राष्ट्रपति के द्वारा लागू किया जाता है। अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। भारत का कौन सा अनुच्छेद भारत को राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है? बताइए कि कौन सा अनुच्छेद है जो भारत को राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है। तो ऑप्शन देखिए, अनुच्छेद दो, अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद एक, अनुच्छेद छह। तो साथियों अनुच्छेद एक है जो ये भारत को राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिए कौन सा अनुच्छेद है जो भारत को राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है? अनुच्छेद एक। अभी चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आजाद हिंद फौज का गठन किस वर्ष किया गया था? ऑप्शन देखिए, 1942, 1940, 1943, 1945। तो साथियों आजाद हिंद फौज का गठन किया गया था 1942 में। ऑप्शन ए यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए आजाद हिंद फौज का गठन 1942 ईस्वी में किया गया था। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत के किस राज्य की सीमा सबसे अधिक राज्यों से सटती है? बताइए कि भारत का कौन सा राज्य है जिसकी सीमा सबसे अधिक राज्यों के साथ लगती है? तो ऑप्शन देखिए, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, राजस्थान। तो साथियों भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी सीमा सबसे अधिक राज्यों से लगती है? तो वह है उत्तर प्रदेश। ऑप्शन बी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा है जो ये सबसे अधिक राज्यों के साथ में सटती है, उनके साथ लगती है। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए कि एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो साथियों एक्सरे का आविष्कार किया था डब्ल्यू सी रोएंटजन ने। ऑप्शन सी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। सभी साथियों से एक रिक्वेस्ट है कि एक बार क्लास को सभी लाइक और शेयर जरूर कर देना, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर डेली ऐसे ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन की क्लास देखने को मिलेगी, और बेल आइकन को ऑल पर कर लेना। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। माउंट किलिमंजारो कहाँ स्थित है? ऑप्शन देखिए, तंजानिया, सऊदी अरब, बलूचिस्तान, किर्गिस्तान। तो साथियों माउंट किलिमंजारो है ये तंजानिया में स्थित है। ऑप्शन ए यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए माउंट किलिमंजारो कहाँ पर स्थित है? ये तंजानिया में। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? बताइए कि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो साथियों विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी 1948 में। ऑप्शन बी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए विश्व स्वास्थ्य संगठन या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 1948 ईस्वी में हुई थी। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। गोल्डन गर्ल पुस्तक किससे संबंधित है? बताइए कि गोल्डन गर्ल पुस्तक का संबंध किससे है? तो ऑप्शन देखिए, साइना नेहवाल, कर्णम मल्लेश्वरी, पीटी उषा या इनमें से कोई नहीं। साथियों गोल्डन गर्ल पुस्तक का संबंध है पीटी उषा से। ऑप्शन सी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए गोल्डन गर्ल पुस्तक का संबंध किससे है? पीटी उषा से। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? बताइए कि कवकों का अध्ययन है वो क्या कहलाता है? तो साथियों कवकों का अध्ययन कहलाता है माइकोलॉजी। ऑप्शन सी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत के प्रथम उपग्रह का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए कि भारत के पहले उपग्रह का नाम क्या है? ऑप्शन देखिए, आर्यभट्ट, रोहिणी, अप्सरा या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों भारत का जो प्रथम उपग्रह है उसका नाम क्या है? आर्यभट्ट। ऑप्शन ए यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए भारत के प्रथम उपग्रह का नाम आर्यभट्ट है। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। टीपू सुल्तान मस्जिद कहाँ स्थित है? ऑप्शन देखिए, मुंबई, अहमदाबाद, कोलकाता, ग्वालियर। तो साथियों टीपू सुल्तान मस्जिद है ये पश्चिमी बंगाल के कोलकाता में स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए टीपू सुल्तान मस्जिद कहाँ पर स्थित है? ये कोलकाता के अंदर। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जड़त्व का नियम किसने दिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए कि जड़त्व का नियम ये किसने दिया था? ऑप्शन देखिए, Newton, Rutherford, Robert Hooke, Einstein. तो साथियों जड़त्व का नियम दिया था न्यूटन ने। ऑप्शन ए यहाँ पर आपके क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए जड़त्व का नियम ये किसने दिया था? न्यूटन ने। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? बताइए कि फूलों की घाटी ये भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन देखिए, उत्तराखंड, बिहार, गुजरात, हरियाणा। तो साथियों फूलों की घाटी ये उत्तराखंड में स्थित है। ऑप्शन ए यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक ने बौद्ध प्रसारक के रूप में किसको श्रीलंका भेजा था? बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। बताइए कि अशोक ने बौद्ध प्रसारक के रूप में किसको श्रीलंका भेजा था? ऑप्शन देखिए, उत्तरा, संघमित्रा, रक्षित, महादेव। तो साथियों अशोक ने बौद्ध प्रसारक के रूप में श्रीलंका किसको भेजा था? संघमित्रा को। ऑप्शन बी यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। अशोक ने बौद्ध प्रसारक के रूप में श्रीलंका किसको भेजा था? संघमित्रा को। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से अनुच्छेद के तहत हिंदी को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताइए कि किस अनुच्छेद के तहत हिंदी को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है? तो ऑप्शन देखिए, अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 341, अनुच्छेद 121, अनुच्छेद 340। तो साथ ही हिंदी को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है वो अनुच्छेद 343 के तहत दिया गया है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए हिंदी भाषा को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा अनुच्छेद 343 के तहत दिया गया है। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अरुणाचल प्रदेश की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी? ऑप्शन देखिए, 1956, 1930, 1961, 1987। तो साथ ही अरुणाचल प्रदेश की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सतासी में। ऑप्शन डी यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। याद रखिए अरुणाचल प्रदेश की स्थापना यानी कि अरुणाचल प्रदेश को राज्य घोषित कर दिया था कब? उन्नीस सौ सतासी में। तो साथियों ये थे आज के हमारे 25 most important question. I hope आपको क्लास पसंद आई होगी। सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। 2024 में आपको इस क्लास में से एक या दो क्वेश्चन हर एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो एक बार सभी साथी क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर देना। तो डेली हमारे साथ ऐसे ही महत्वपूर्ण क्लास की देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो साथियों कल फिर मिलते हैं इसी समय पर, तब तक सभी साथियों को जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।